हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आज आपको मैं बताने वाला हूं इंडिया के पांच 11 ton GVW trucks के बारे में, या कि एक यानी कि 11 टन के इंडिया के top five gross vehicle weight वाले ट्रक्स। दोस्तों इसमें हमने रखा है 2022 के टॉप मोस्ट ट्रक्स को। इस वीडियो में मैं आपको इनके engine price, mileage, payload, wheel base और इसके साथ साथ बहुत सारे अन्य फीचर्स के बारे में भी बताऊंगा और उसमें आपको बताऊंगा कि कौन सा नंबर वन पर आता है, कौन सा नंबर टू पर आता है, कौन सा नंबर थ्री पर आता है और कौन सा नंबर फोर और फाइव पर आता है। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसमें सबसे पहले बात करेंगे पाँचवें नंबर के ट्रक के बारे में। तो पाँचवें नंबर पर आता है भारत बेंज बारह पंद्रह आर बी एस सिक्स। दोस्तों इसमें आपको चार सिलेंडर इंजन मिल जाता है जो कि four D three four I B S six diesel engine रहता है। इस इंजन की मैक्सिमम पावर 110 किलोवाट की रहती है जो कि आपको 2500 आरपीएम में मिलती है। वहीं अगर बात करें इस इंजन के मैक्सिमम टॉर्क के बारे में तो इसमें आपको 460 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है जो कि 1200 से 1600 आरपीएम में मिलता है। दोस्तों इस गाड़ी का व्हील बेस बयालीस सौ पचास एम एम, अड़तालीस सौ एम एम और पचास सौ पचास एम एम मिल जाता है। अगर बात करूं इसके लोडिंग स्पैन के बारे में तो 6.1 मीटर, 6.7 मीटर, 7.3 मीटर के लोडिंग स्पैन में आपको ये गाड़ी मिल जाती है। अगर बात करें इस ट्रक के GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट के बारे में तो इसमें आपको ग्यारह हज़ार नौ सौ नब्बे के जी का GVW मिलता है जो कि लगभग 11.9 टन का रहता है। दोस्तों इसका पेलोड लगभग 7.3 टन का रहता है। अगर बात करें इसके माइलेज की तो इसमें आपको सात से नौ किलोमीटर पर लीटर का माइलेज लगभग देखने को मिलेगा। माइलेज जो होता है गाड़ी का बहुत सारी कंडीशन पर डिपेंड करता है, तो माइलेज वेरी कर सकता है। अगर मैं बात करूं इस ट्रक के प्राइस के बारे में तो ये आपको 19.85 लाख से 21.12 लाख के एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाता है। आपको इस ट्रक के एग्जैक्ट या ऑन रोड प्राइस के लिए अपने नियरेस्ट भारत बेंज के शोरूम में विजिट करना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे नंबर चार गाड़ी के बारे में। तो नंबर चार पर आती है Mahindra Furio 11 B S six truck. दोस्तों सबसे पहले देखेंगे इस ट्रक के इंजन के बारे में तो इसमें आपको M D I tech four cylinder B S six diesel engine मिलता है जो कि 103 किलोवाट की मैक्सिमम पावर आपको देता है जो आपको 2400 आरपीएम में मिलती है। अगर बात करें इसके मैक्सिमम टॉर्क की तो इसमें आपको 525 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा जो कि आपको 1250 से 1800 आरपीएम में मिलेगा। अगर मैं बात करूं इस ट्रक के व्हील बेस के बारे में तो आपको ये 4000 एम एम और उनपचास सौ पचास एम एम के व्हील बेस में मिल जाएगा। वहीं इसका लोडिंग स्पैन देखें तो इसमें आपको दो लोडिंग स्पैन देखने को मिलेंगे, 5.3 मीटर और 6.7 मीटर। दोस्तों इस ट्रक का ग्रॉस व्हीकल वेट GVW ग्यारह हज़ार दो सौ अस्सी के जी लगभग 11.2 टन का रहता है। अगर मैं बात करूं इसके पेलोड के बारे में तो इसमें आप लगभग 7.1 टन पेलोड लेके जा सकते हैं। अगर बात करूं इस ट्रक के माइलेज के बारे में तो इसमें आपको सात से नौ किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिलेगा।
ये माइलेज हमने इंटरनेट से research करके लिया हुआ है, तो एक्चुअल माइलेज या जो गाड़ियों का माइलेज रहता है ये बहुत सारी कंडीशन पर डिपेंड करता है, तो माइलेज वेरी कर सकता है। अगर बात करें इस ट्रक के यानी कि महिंद्रा फ्यूरियो 11 BS6 के प्राइस के बारे में, तो ये आपको 21.35 लाख से 22.36 लाख के एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाता है। दोस्तों अब हम बात करेंगे नंबर थ्री ट्रक के बारे में। तो नंबर थ्री पर आता है आइशर प्रो इक्कीस दस बी एस सिक्स ट्रक। इसमें आपको E four nine four four valve T C I B S six C R S diesel engine मिलता है, जो कि आपको 120 किलोवाट की पावर देता है 2600 आर पी एम पर। वहीं इसका मैक्सिमम टॉर्क 500 न्यूटन मीटर रहता है, जो कि आपको 1200 से 1800 आरपीएम में मिलता है। दोस्तों व्हील बेस की बात करें तो इसमें आपको उनतालीस सौ एम एम, तैंतालीस सौ एम एम और इक्यावन सौ पचास एम एम के व्हील बेस देखने को मिलेंगे। इस ट्रक का लोडिंग स्पैन 5.2 मीटर, 5.8 मीटर, 6.1 मीटर, 6.7 मीटर, 7.3 मीटर, इसमें आपको बहुत सारे लोडिंग स्पैन देखने को मिलेंगे। दोस्तों बात करें ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि GVW की, तो ग्यारह हज़ार नौ सौ नब्बे के जी, लगभग 11.9 टन का ग्रॉस व्हीकल वेट आपको यहाँ देखने को मिलेगा और इसमें आप लगभग 7.3 टन का पेलोड लेके जा सकते हैं। अगर मैं बात करूं इस ट्रक के माइलेज की, तो इसका माइलेज भी 7 से 9 किलोमीटर पर लीटर का लगभग आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस ट्रक के प्राइस के बारे में, तो ये आपको 22.35 लाख से 22.38 लाख के एक्स शोरूम प्राइस में मिलेगा। आपको इस ट्रक के एग्जैक्ट या ऑन रोड प्राइस के लिए आइसर के शोरूम पर विजिट करना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे नंबर दो ट्रक के बारे में। तो नंबर दो पर आता है tata motors का टाटा ग्यारह बारह L P T B S six truck. ये एक बहुत फेमस ट्रक है इस सीरीज़ में और इस GVW कैटेगरी में ये बहुत ज़्यादा कस्टमर्स के द्वारा पसंद किया जाता है। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में। इसमें आपको four cylinder three point three litre N G B S six diesel engine देखने को मिलता है। दोस्तों इसके मैक्सिमम पावर की बात करूं तो इसमें आपको 125 PS की पावर मिलती है, जो कि आपको 2600 आरपीएम में देखने को मिलेगी। वहीं अगर बात करें इसके मैक्सिमम टॉर्क की, तो इसमें आपको 390 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा, जो कि आपको 1000 से 2200 आरपीएम में देखने को मिलेगा। अब हम बात करेंगे इस ट्रक के व्हील बेस के बारे में, तो इसमें आपको चौंतीस सौ एम एम, अड़तीस सौ एम एम, पैंतालीस सौ तीस एम एम, उनपचास सौ बीस एम एम, यानी कि आपको टोटल चार व्हील बेस यहाँ देखने को मिलते हैं। अगर बात करें इसके लोडिंग स्पैन के बारे में, तो यहाँ पर आपको 4.3 मीटर, फोर five point two metre, six point one metre, six point seven metre के लोडिंग स्पैन देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं टाटा ग्यारह बारह L P T B S six के GVW के बारे में यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट के बारे में, तो इसमें आपको ग्यारह हज़ार दो सौ पचास के जी लगभग 11.2 टन का ग्रॉस व्हीकल वेट देखने को मिलेगा। वहीं इसका पेलोड भी आपको लगभग 7.2 टन के अप्रॉक्स देखने को मिलेगा। अगर बात करूं इसके माइलेज के बारे में, तो यहाँ पर आपको साढ़े सात से नौ किलोमीटर का माइलेज देखने को लगभग इस ट्रक में मिल जाता है।
दोस्तों, अगर बात करें इस ट्रक के प्राइस के बारे में तो ये आपको 18 लाख से 20.21 लाख के एक्स शोरूम प्राइस में देखने को मिलेगा। अगर आपको इस ट्रक का एग्जैक्ट या ऑन रोड प्राइस पता करना है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप अपने नियरेस्ट tatamotors के शोरूम में विजिट कर लीजिए, तो आपको एग्जैक्ट या ऑन रोड प्राइस इस ट्रक का पता चल जाएगा। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ नंबर वन ट्रक के बारे में, जो कि इस कैटेगरी में नंबर वन है। तो इस कैटेगरी में नंबर वन ट्रक का नाम है ashok leyland ecomet ten fifteen H E B S six. दोस्तों, इसमें आपको S series B S six four cylinder C R S with iGen six technology वाला डीजल वाला बी एस सिक्स इंजन देखने को मिलता है। दोस्तों, अगर बात करें इसके मैक्सिमम पावर की तो यहाँ पर आपको 110 किलोवाट का मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगा, जो कि आपको 2400 आरपीएम में देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसमें आपको 450 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा, जो कि 1250 से 2000 आरपीएम में मिलेगा। अगर मैं बात करूं इसके व्हील बेस के बारे में तो बत्तीस सौ पचास एम एम, उनतालीस सौ पचास एम एम, बयालीस सौ एम एम का व्हील बेस आपको यहाँ पर इस ट्रक में देखने को मिलेगा। अगर मैं आपको बताऊं इस ट्रक के लोडिंग स्पेन के बारे में तो 4.3 मीटर, 5.1 मीटर, 5.8 मीटर का लोडिंग स्पेन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसका ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि GVW आपको ग्यारह हज़ार एक सौ बीस के जी, लगभग 11.1 टन का मिलता है। अगर मैं बात करूं इसके पेलोड कैपेसिटी की तो यहाँ पर आपको 7.2 टन का पेलोड लगभग देखने को मिलेगा। दोस्तों, इस ट्रक का माइलेज आपको साढ़े सात से दस किलोमीटर पर लीटर का मिलता है, जो कि हमने इंटरनेट research से लिया हुआ है। आपको एग्जैक्ट माइलेज के लिए बहुत सारी कंडीशंस को फॉलो करना पड़ता है, जैसे कि ट्रक का ड्राइवर कितना एक्सपर्ट है और कैसे वो ड्राइव कर रहा है, गाड़ी को किन कंडीशंस में ड्राइव किया जा रहा है और गाड़ी का मेंटेनेंस कैसा है। इसके अलावा और भी जो बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं जो माइलेज को प्रभावित करते हैं, तो माइलेज वेरी कर सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ इस ट्रक के प्राइस के बारे में। तो इसमें आपको 17.53 से 18.54 लाख के एक्स शोरूम प्राइस में ये ट्रक आपको मिल जाता है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें comment में ज़रूर बताइए और ऐसे ही अन्य वीडियो के लिए भी आप हमें comment सेक्शन में लिख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।